बोशरे पाठनों हबे ता जाना जाए नी एई स्क्वाड्रोनेर अंक्ष छिलेन आमदे शवार प्रियो टी आप फैंटास्टिक ख्यातो उइंक कमांडर ओभिनांदोन बड़्धमांदादा असलाम अलेकुम आज की वीडियो में बात करेंगे फाइटर जैट्स के बारे में जी हाँ इंडिया के जो फाइटर जैट्स हैं मिग 21 वो इतने ज्यादा पुराने हो चुके हैं कि वाब अब वो उड़ाने के काबल भी नहीं रहे ही जैट्स बाला कोर्ट ओप्रेशन में इंडिया ने इस्तमाल किये थे जब इंडिया ने बाला कोस्ट कोर्ट में घुसके पाकिस्तान के बॉर्डर की खिलाफ वर्जी करके जंगल में पेलोड गिरा के चले गए थे जब उसके response में पाकिस्तान आर्मी ने action किया था और इंडिया को ये दिखाया था कि हम आप military installments को तबाह करने की स्लाहित रखते हैं उसके बाद military settlement से थोड़ा सा दूर बाम गिराये थे तो इंडिया के होश्च छिकाने आगे जब इंडिया के त्यारों ने पाकिस्तान का पीछा किया उसमें मिग 21 त्यारे थे जो अभी नंदन भी उनमें से एक पाइलर था तो पाकिस्तान के जेफ 17 त्यारों ने इंडिया के दो त्यारे मार गिराये थे जिसमें से एक त्यारा जो था वो इंडिया में गिर गया था लेकिन एक त्यारा पाकिस्तान में गिरा था और अभी नंदन को पाकिस्तान में जिंदा पकड़ के चाय पिलाए गई थी तो ये वही मेग 21 त्यारे हैं जो के बंगला देश ने त्यारों को अपने जो फिजाईया है उससे निकालेगा तो आज की वीडियो इसी से रिलेटेड है मज़ीद इस वीडियो में जानते हैं के मिग 21 त्यारों के बारे में इंडिया ने क्या फैसला किया लैट स्टार्ट दा वीडियो 321 स्टार्ट असलाम वालेकुम भीवर्स आपनी की कखनो उरंतो कफीन देखे छेन ना देखे थाकले इंडियान मिग 21 के देखते पारेन भारत दुहाजा छाई साले तादेर पुरोनो मिग 21 विमान के आपडेट करे बायसने प्रिनात करे 44 बचोरेर पुरोनो फाइटार गुलोर म्याद अनेकागेई शेशोये छे यामुन की बार्नादेशेर फाइटार जेर्ट संकर्थाका सत्तेव पुरोनो मिग 21 गुलोके जाधोगरे पाठिये छे जिभाने भारत याकोने शेब पुरोनो विमान ईुस करे जाँछे उल्लेको बार्नादेश विमान बाहिनी अवशरे पाठान होच्छे तीरीशे सेप्टेम्बर बाकी आरो तीन्ती स्क्वार्ड्रोने थाका उर्णत कफिन गुलो कवे अवशरे पाठान होबे ता जाना जायनी एई इस्क्वार्ड्रोनेर अंग्ष छिलेन आमादे शबार प्यो ती ओप फैंटास्टिक ख्यातो विं मिक 21 दुर घटनार शिकार होए छे जाते कौम पक्खे प्राय दुशो जोन पाइलोट प्रान हारिये छेन एड़ जोन नो एई बिमान्टिके उर्णत कफिन आख़ादाव होए छिलो एबार अवशरे पाठिये नोतुन प्रजुक्तिर जुद्धुविवान निजुक्ते स कमेंट बॉक्स से तब आशा करा जाए एक और जोने धारा अब भूत राखते भारते नोतुन उर्णत कफिन इंजिनियर के बंग पाइलोट रा निजेदे शुर्बत चोचेश्टा कोरे जावे ये था आज का वीडियो जैसा कि आपने देखा कि इंडिया मिग 21 जो 40 से 50 साल पुराने जो फाइटर जैट्स हैं उनको अभी भी यूज़ कर रहा है और पाकिस्तान के खिलाफ भी मिग 21 को इस्तमाल किया गया जबके पाकिस्तान ने चैना की शराकर से जो पाकिस्तान ने एक त्यारा त्यार किया जे एफ 17 उसको यूज़ करके भारत के धूल चटाई थी भारत के दो त्यारे मार गिरा थे जिसमें से अभी नंदन को जिन्दा पकर लिया गया था और उसको चाय पिलाई गयी थी जिस पे बहुत ज़्यदा मीम्स बने थे कि टी वास फैंटास्ट इंडिया के इन त्यारों को देखके और अभी नंदन की जब भी पिक्चर नजर आती है तो बहुत से लोगों को हसी आती है और मेरी भी हसी निकल जाती है कि इंडिया जासा मुल्क जो दावा करता है कि वो इतनी बड़ी डिफैंस पावर है और वो अभी तक इन त्यारों क मुजियम में रखें और आप देख आपने देखा जैसा कि वीडियो में के लोग मिग 21 को एंजॉय का रहे थे उसके आस पास खड़े थे मुजियम में तो भारत अभी ताके इंत्यारों को यूज का रहा था लेकिन अब इतनी बेस्टी होने के बाद और इतनी सुबकी होने के बात भारत ने फैसला किया है कि मिग 21 को वो प्लेस करेगा तेजस फाइटर के साथ जो भारत ने तेजस फाइटर बनाया है भारत का दावा है कि वो बहुत अच्छा त्यारा है लेकिन मुझे परसनली ऐसा लगता है कि भारत की एर फोर्स और भारत के जो फाइटर जैट्स मेड इन इंडिया वो इस काबल नहीं है कि वो पाकिस्तान एर फोर्स का मुकाबला कर सके और यह हमने सब जंगों में देखा है अब भारत ने राफेल त्यारे भी खरीदे हैं फ्रांस से वो बहुत ज़्यदा अच्छे त्यारे लेकिन पाइलट जो होता है मशीन को उड़ान करने का अलान कर दिया लेकिन बड़ी हरानगी की बात है कि बंगला देश की एर फोर्स बारत से काफी काम है और उनका बजड़ भी काम है लेकिन बंगला देश ने इंत्यारों को काफी सालों पहले ही अपने म्यूजियम में राक दिया था लेकिन इंडिया अभी भी इंत्य कारों को यूज कर रहा था और अभी नंदन ने बहुत जादा इंडिया की इंसल्ट भी करवाई थी और उसके बाद भी इंडिया वालों ने अभी नंदन को एवार्ड से नवाजा था तो सेलूट है इंडिया की बेशर्मी को के मतलब अपनी शिक्रस्त को भी वह को नहीं गिराया आपने अमेरिका के एफ 16 यूज किया है तो उसके जवाब में एर फोर्स के जो चीफ थे उन्होंने बहुत मज़े का जवाब दिया उन्होंने का कि अगर जो चांटा है मेरे दाएं हाथ से पड़े या बाएं हाथ से बात तो है किया है तो चाहे एफ 16 के ही फुरू हमने बिक 21 को तुबाव किया हो य हमने जे फ 17 के तुबाव की हो पूरी दुनिया को हमने दिखा दिया था कि भारत की एर फोरस का कच्छा चथा हमने खुल दिया था आप बंगलादेश एरफोर्स पाकिस्तान एरफोर्स को स्टडी कर रही है और F-16 त्यारे अपने उसमें आड़ करने जा रही है एरफोर्स में जिससे भारत को बहुत ज़्यादा प्रोब्लम हो रहा है कि पहले पाकिस्तान था और आप बंगलादेश भी अगर F-16 त्यारे खरीद लेगा तो भारत के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा क्या सोचते हैं भारत के MIG-21 त्यारों के बारे में मुझे कमेंट सेक्शन में बदाए वीडियो ची लेगी लाइक करें चैनल पर नुहां सब्सक्राइब करें बैल आइकन खलकासा प्रेस करें ताकि नेक्स्ट वीडियो अबडेट आप तक पहुंच सकें अलाहाफिज